आपने अभी तक बहुत सारी मोटिवेशन वीडियोस सुनी होंगी। अगर आप न्यू हैं ऑनलाइन फील्ड में और आप ये सोच रहे हैं कि पहला स्टेप क्या होगा, फर्स्ट ऑफ ऑल आपके सामने भी अमेज़न ओपन है, इसको इग्नोर करें, ठीक है। हम अभी बात करेंगे कि ऑनलाइन फील्ड में एंटर होने के लिए फर्स्ट स्टेप है क्या। ऑनलाइन जो फील्ड है, ऑनलाइन जो जॉब्स हैं, ऑनलाइन कोई भी स्किल है, किस किस तरह से उसमें एंटर हुआ जाए, ठीक है। तो इस पे हम डिस्कस कर रहे होंगे। अभी तक आपने आपको जो वीडियोस मिलने वाली हैं ना यूट्यूब पे, वो ज़्यादातर होंगी मोटिवेशनल, ठीक है। उसमें आपको कहा जाएगा बिल्कुल बिल्कुल आप करें, आप स्टार्ट करें, आपसे बेहतर तो कोई कर ही नहीं सकता है, आप जो है ना, आपको उसमें डिफरेंट डिफरेंट मोटिवेशनल कोट्स बताए जाएंगे कि भाई बस शुरू करें आप किसी तरह से, ठीक है। वो मोटिवेशनल कोटेशंस जो हैं वो प्रैक्टिकल नहीं होंगी, ठीक है, क्योंकि मैं मैंने खुद क्योंकि ये फेज़ देखा हुआ है तो मुझे पता है। अगर आप न्यू हैं तो ये वीडियो आपके लिए है, या अगर आप न्यू हैं या नहीं न्यू हैं लेकिन आप कहीं ना कहीं पे स्टक हैं कि मैं करूं तो करूं क्या, मैंने हर चीज़ ट्राई करके देख ली है, ठीक है। मेनली ये वीडियो है कुछ लोगों के लिए, फर्स्ट ऑफ ऑल वो लोग जो भी बिल्कुल न्यू हैं eCommerce में, eCommerce में या किसी भी ऑनलाइन फील्ड में, बिकॉज मेरी अपनी फील्ड eCommerce है तो आप बार बार हो सकता है मुझसे ये सुने कि eCommerce में, लेकिन कोई भी आपकी फील्ड है, आपकी फील्ड डिज़ाइनिंग है, आपकी फील्ड वीडियो एडिटिंग है, कोई भी आपकी फील्ड है, आप उसमें एंटर हों कैसे, ठीक है। सबसे पहले अपने रियलिस्टिक गोल्स होने चाहिए आपके पास। आपकी जौन सी भी फील्ड है, जौन सी भी है, उसमें आप रातों रात उतना ज़्यादा पैसा नहीं कमा सकते हैं जितना हो सकता है आपने सोचा हुआ हो, ठीक है। ना ही दूसरों को देखें, जो आपने स्टेप नंबर वन करना है। मैंने आपको बिल्कुल स्ट्रेट फॉरवर्ड चीज़ें बतानी है, कुछ आपको अच्छी लगेंगी, कुछ हो सकता है आपको अच्छी ना लगें, ठीक है। मैंने आपको बतानी है ऐसी चीज़ें जो हकीकत हैं, जो रियलिस्टिक हैं, जो रियलिटी है। मैंने आपको वो नहीं बताना कि आप इतने टाइम में इतना पैसा कमा लेंगे, नहीं भाई नहीं, ऐसा नहीं होता, ठीक है। हर फील्ड का अपना एक स्कोप है, अपना एक पोटेंशियल है, अपना एक कंपटीशन है। तो मैं आपको आपको अपनी फील्ड के मुताबिक देखना पड़ेगा कि मेरे क्या गोल्स होंगे। लेकिन अभी आप इस लेवल पे हैं कि आप किसी भी फील्ड में न्यू हैं, ठीक है, आप अभी बिल्कुल ही न्यू भी हैं और आप अभी कंफ्यूज हैं कि भाई मैं करूं क्या, मैं शुरू कहाँ से करूं। आपने या तो मोटिवेशनल वीडियोस देख ली हैं या अभी आप देखेंगे, ठीक है। दूसरा, आप न्यू भी नहीं हैं, आप स्टक हैं कहीं ना कहीं पे। आपने स्टार्ट किया, मोटिवेशनल वीडियोस देखी, उनमें जो बताया गया था वैसा नहीं हुआ और अब आप स्टक हो गए हैं, अब आप एक जगह पे रुक गए हैं, ठीक है। अब आपको समझ नहीं आ रही मैंने चीज़ें तो सीख ली हैं या सीख रहा हूँ या रही हूँ, अब मैं आगे करूँ तो करूँ क्या, ठीक है। या तो आप इस लेवल पे हैं, ठीक है।
या फिर आपके पास एक अदद स्किल है जो कि ऑनलाइन सेल हो सकता है, ठीक है। अब ये जो स्किल है आपका, आपको या तो उसकी सेलिंग नहीं आ रही, ठीक है, या फिर आप चाह रहे हैं कि मैं फील्ड चेंज करूं, मेरा इसमें काम नहीं चल रहा, ठीक है, या मैं मैं अब एक लेवल पे पहुंच के मेरा काम चला, एक लेवल पे पहुंच के अब वो आगे नहीं बढ़ रहा, वहाँ से मैं वो कैसे करूँ। तो ये आपके लिए फिर ये वीडियो है, ठीक है, नो मैटर कि आप किस फील्ड से हैं, सही है। तो लेट्स गो अहेड। सबसे पहले तो आम, अपने आपके पास गोल्स होने चाहिए कि मेरी जो फील्ड है वहाँ पे लोग कर क्या रहे हैं। लेकिन एक चीज़ आपने अपने जहन में बैठा लेनी है, ठीक है, अपनी फील्ड में जो गोल्ड है ना, gold, all that glitter is not gold. इस बात को सबसे पहले समझ लें। जितनी आपको चमकती हुई चीज़ें नज़र आती हैं, जितने आपको स्क्रीनशॉट्स नज़र आते हैं, ये देखें जी मेरी, मैंने इतनी अर्निंग कर ली है, जो लोग हकीकत में अर्निंग कर रहे हैं ना, वो चिल्ला चिल्ला के स्क्रीनशॉट्स दिखा के लोगों को नहीं बता रहे, ठीक है। मोस्टली सक्सेसफुल लोग जो हैं eighty percent, eighty five percent, ninety percent वो चुपचाप एक कोने में बैठे हुए हैं, किसी ऑफिस में बैठे हुए हैं, अपने घर पे बैठे हुए हैं और अर्निंग कर रहे हैं, वो लोगों को नहीं बता रहे, ठीक है। ये कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो आपको पता होनी चाहिए। वो लोग जो चीख चीख के बता रहे हैं ये देखें मेरी मेरी अर्निंग और ये देखें, मोस्टली उनमें से फ़ेक हैं, और जो फेक नहीं हैं वो आपको किसी ना किसी चीज़ में जो है ना वो करना चाह रहे हैं, वो आपसे आपसे कोई ना कोई फ़ायदा लेना चाह रहे हैं, वरना किसी को भी शौक़ नहीं होता कि मैं अपनी अर्निंग दिखाऊं अनटिल अनलेस कि वो फ्लेक्स कर रहे हों, ठीक है। तो these are a few things. Screenshot से इम्प्रेस नहीं होना, ठीक है। दूसरा, आपने जो सक्सेस स्टोरीज़ सुनी हुई है ना अपनी फील्ड में, जैसे कि अगर आप ई कॉमर्स हैं, आपने देखा जी एक बंदा था उसने अपना पूरा का पूरा अकाउंट ही फ्लिप कर दिया, ठीक है, उसके पास रातों रात ही बहुत ज़्यादा अमाउंट आ गई। उसके पीछे पहली बात तो सक्सेस स्टोरी में जो सक्सेस स्टोरीज़ हैं, ठीक है, उसमें ज़्यादातर जो है ना वो हकीकत होती है, कुछ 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 हद तक हकीकत होती है, और जो उसमें हकीकत होती है, सक्सेस होती है, वो बहुत ज़्यादा एग्जैजरेट हुई हुई होती है, उसको बढ़ा चढ़ा के बताया गया होता है। दूसरा, उसमें जो स्ट्रगल होती है ना वो नहीं बताई जाती। पहले तो अपना ये माइंडसेट बना लें कि कि चल क्या रहा है मार्केट में, ऑनलाइन फील्ड में चीज़ें हैं क्या, फिर हम इस तरफ जाते हैं कि अब आपने करना क्या है, ठीक है। पहली बात तो अपनी फील्ड में लोगों को सर्च करें, कोई ऐसा बंदा पकड़ें जो हकीकत में नॉलेज प्रोवाइड कर रहा है, ठीक है, जो मतलब एक मेंटोर है, मेंटोर इन अ सेंस कि उसके पास नॉलेज है, वो एक उसी फेज़ में से गुजर के गया हुआ है जो आपका फेज़ है, ठीक है। कभी ना कभी वो भी न्यू भी था, कभी ना कभी वो भी स्टक हुआ, फिर अभी वो स्किल्ड भी होगा, फिर वो कहीं ना कहीं स्टक भी हुआ होगा, फिर वो मज़ीद आगे चला गया होगा, वो एक्सपर्ट बन गया होगा किसी चीज़ में, किसी ने कुछ ना कुछ उसने किया होगा, ठीक है। वो भी बहुत उसको मुश्किलें आई होंगी लेकिन वो रुका नहीं होगा।
ऐसा एक मेंटोर आपको चाहिए जो कि सिंसियर हो। ज़रूरी नहीं है कि वो डायरेक्टली आपसे कांटेक्ट में ही हो कि भाई लाए मैं आपको सिखाऊं। ये कोई ऐसा बंदा हो सकता है जो आ, जो अपने सोशल मीडिया पे कहीं ना कहीं पे कोई ना कोई चीज़ शेयर कर रहा है, ठीक है, जिससे किसी ना किसी का फ़ायदा हो रहा है, या कोई ऐसा बंदा है जो आपको पता है कि ये इसी फेज़ में से गुजरा है, मैं आपसे इससे हेल्प लूँगा, ये मेरी हेल्प कर देगा या कर देगी, ठीक है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल तो ये चीज़ें करने की ज़रूरत है। सक्सेस स्टोरीज़ को भूल जाएँ। सक्सेस स्टोरीज़ के अलावा सक्सेस स्टोरीज़ से कई गुना ज़्यादा फेलियर स्टोरीज़ होती हैं। बहुत सारे लोगों ने डिसाइड करके कोर्सेज़ लेके सारा सीख के छोड़ दिया होता है, वो कभी सामने नहीं आती हैं, ठीक है। सक्सेस स्टोरीज़ एक तो जो होती हैं, जो कुछ सामने आती हैं, वो बहुत ज़्यादा एग्जैजरेट हुई होती हैं, वो रियलिस्टिक ही नहीं होती मोस्टली। और जो स्क्रीनशॉट्स वाले सीन्स हैं कि जिसमें लोग अपने स्क्रीनशॉट्स दिखा रहे होते हैं, उसमें भी बहुत ज़्यादा फेलियर स्टोरीज़ हैं। तो दोनों चीज़ों को अपने ज़हन से निकाल दें, ठीक है। इनको आप कर दें अर्न लर्न। जितनी भी चीज़ें आपने सीखी हुई हैं पहले से, आपको लगता है कि ऑनलाइन में तो या तो बहुत ज़्यादा अर्निंग होती है, अगर आपको ऐसा लगता है तो ये भी भूल जाएं, नहीं होती तो ये भी भूल जाएं, ठीक है। नए सिरे से स्टार्ट करें, एक मेंटोर ढूंढें अपनी फील्ड में, ठीक है। जैसे अगर आप बात करें डिज़ाइन, अगर आप डिज़ाइनिंग की फील्ड में है ना, तो आपको चाहिए एक ऐसा बंदा जो कि डिज़ाइनिंग की फील्ड में हो, ठीक है। जैसे कि यूट्यूब पे आपको मिल जाएगा जी एफ एक्स मेंटोर, ठीक है। उसने आपको, उन्होंने आपको जो है वो पूरी की पूरी, पूरे के पूरे सेशंस ही दे दिए हैं डिज़ाइनिंग के ऊपर, ठीक है। इसी तरह से आपको हर फील्ड में मिल जाएगा कोई ना कोई ऐसा बंदा, ठीक है। ये तो है डिज़ाइनिंग में, आपको eCommerce में बहुत ज़्यादा मिल जाएंगे, आपको वैसे भी मिल जाएंगे। तो this is one thing that you have to understand, ठीक है। चलें जी, आपने ये सारा कुछ कर दिया, एक बार रिवाइज़ कर लेते हैं। आपने सोचा कि मैंने online skills में, ऑनलाइन फील्ड में कुछ ना कुछ करना है, ठीक है। आप इन तीनों में से कोई एक हैं, या तो आप शुरू कर रहे हैं, फील्ड चेंज कर रहे हैं, अपनी फील्ड में स्टक हुए हैं, अपनी जगह पे स्टक हुए हैं, ठीक है। कभी-कभी ऐसा भी होता है एक बंदा बहुत ज़्यादा अर्निंग कर रहा होता है, लेकिन वो उसकी अर्निंग बढ़ नहीं रही होती है, वो उसको समझ नहीं आ रही होती कि अब मैं क्या करूँ। तो आप किसी भी इस लेवल में हैं, अपनी फील्ड में ये चीज़ें आपको करनी पड़ेंगी। एक तो सारे कुछ भूल जाएं जो आपने पहले सुना हुआ है। सक्सेस स्टोरीज़ और सक्सेस स्टोरीज़ आपको कभी कभार मोटिवेट करेंगी, कभी कभार आपको डिसअपॉइंट करेंगी, ठीक है। और जो स्क्रीनशॉट्स हैं, स्क्रीनशॉट्स बहुत कॉमन हैं, ख़ास तौर पे eCommerce में, तो इन चीज़ों को आपको सबसे पहले भूलना पड़ेगा। अपना एक अलग रास्ता बनाएं, हर इंसान का एक अलग रास्ता है, उसकी रिज़्क का एक अलग रास्ता है, ठीक है। तो आप बाकियों की जो चीज़ें हैं ना, उसको अपने ऊपर नहीं वो आप लागू कर सकते हैं, ना ही आपकी किसी के साथ रेस लगी हुई है, ठीक है। ऑनलाइन चीज़ों में लोग दूसरों को अपना कंपटीशन समझते हैं, तो वो फियर ऑफ मिसिंग आउट का शिकार हो जाते हैं, जिसको फोमो भी बोलते हैं, फोमो। तो ये नहीं करना आपने, आपकी रेस किसी से नहीं है, आपकी रेस अपने आप से है। आप जिस तरह से आज हैं, आपको कल इससे बेहतर होना है, बस ये माइंडसेट आपको बनाना है, जितना मैंने आपको अभी तक बता दिया है, ठीक है। मेहनत करने के लिए तैयार हो जाएं।
ऑनलाइन चीज़ें इजी मनी नहीं है, ठीक है, बिल्कुल भी इजी मनी नहीं है। इसमें बहुत मेहनत लगती है, इसमें आपको दिन रात भी एक करने पड़ते हैं। बाद में कहीं जाके जब आपकी स्ट्रेटजी अच्छी होती है तब कहीं जाके ये इजी मनी भी बन जाती है, ठीक है। आप डिपेंड करता है आपने कैसे इसको इजी मनी बनाया। तो दिस इज़ वन थिंग, ठीक है। नाउ अब हम चलते हैं इस चीज़ पे कि आप अपने स्किल कैसे फाइंड करें। आपने या तो डिसाइड कर लिया है कि भाई मैंने डिज़ाइनिंग करनी है, मैंने वीडियो एडिटिंग करनी है, या मैंने eCommerce में जाना है, या मैंने वेब डेवलपमेंट करनी है, मैंने शॉपिफाई जो है ना उसको रन करना है, मैंने कुछ करना है, आपने डिसाइड कर लिया, ठीक है, या फिर आपने डिसाइड नहीं किया। तो अगर तो आपने डिसाइड कर लिया है तो बहुत अच्छी बात है, और अगर आपने डिसाइड नहीं किया तो सारे के सारे स्किल्स एक्सप्लोर करें, ठीक है। हो सकता है कि आपके जिस चीज़ से आपके जानने वाले या जिस बंदे से आप इंस्पायर्ड हैं उसके जिस चीज़ से पैसे बन रहे हैं उसमें आपका रिस्क ना हो या आप उसमें ना चल पाएँ, ठीक है। ये बड़ी ही पॉसिबल सी चीज़ है कि ऐसा भी होता है, ठीक है। सो, अपना स्किल, अपना इंटरेस्ट देखें। अगर आप एक चीज़ कर रहे हैं उसमें आपके पैसे बन रहे हैं लेकिन आपका उसमें इंटरेस्ट नहीं है, आपको उसको करते हुए मज़ा नहीं आता उस काम को जो भी आपको अर्निंग करके दे रहा है काम, तो आप उससे उकता जाएंगे कुछ दिनों में। आप कहेंगे भाई मुझे पैसे ना दो लेकिन मुझे ज़हनी सुकून चाहिए, मुझे ये चीज़ नहीं करनी, ठीक है। तो ऐसी चीज़ ढूंढें जिसमें आपको करने में मज़ा आए, ठीक है। ऑनलाइन जितने भी स्किल्स हैं उसमें बहुत ज़्यादा लोग अर्निंग कर रहे हैं, चाहे वो कोई भी स्किल हो, ठीक है। तो ये नहीं सोचें कि भाई ये मेरे लिए अच्छा नहीं है वो अच्छा है, जिसमें आपका इंटरेस्ट है ना उसमें आप उस स्किल के चीते बन जाएं। हर स्किल में अर्निंग है और बहुत ज़्यादा है, ठीक है। तो ये नहीं सोचें कि भाई मैंने तो अगर ये बंदा जो है ना ये अगर अमेज़न पीएल कर रहा है ना, उसकी सर्विसेज दे रहा है, अमेज़न पीपीसी की सर्विसेज दे रहा है, तो मैंने भी वही देनी है। अच्छा ये बंदा वीडियो एडिटिंग से अर्निंग करके इतना ज़्यादा ये हुआ है, मैंने भी वही करनी। नहीं भाई, ये ये चीज़ ख़त्म करनी पड़ेगी आपको। अपना जो इंटरेस्ट है ना वो फाइंड आउट करें, ठीक है। अगर आपने पहले भी एक स्किल इसी तरह से डिसाइड किया है ना कि भाई मैंने तो वही चीज़ करनी है जो ये बंदा कर रहा है, ये कर रही है, छोड़ दें। अगर उसमें आपका इंटरेस्ट नहीं है तो छोड़ दें, ठीक है। ये चीज़ आपको करनी पड़ेगी, ये करें, ठीक है। अपना इंटरेस्ट फाइंड करें। और अगर आपको, अगर आप सोच रहे हैं ना कि नहीं भाई इंटरेस्ट इंटरेस्ट मैं कैसे फाइंड करूं, मुझे कैसे पता चलेगा मेरा इंटरेस्ट किस चीज़ में है, ठीक है, तो उसके लिए आपको एक्सप्लोर करनी पड़ेंगी, बहुत सारे स्किल्स एक्सप्लोर करने पड़ेंगे आपको। जाएं यूट्यूब एक्सप्लोर करें, यूट्यूब छान मारें, ठीक है। जितने भी लोगों की आज तक आपने फेसबुक पे, लिंक्डइन पे सक्सेस स्टोरीज़ देखी हैं, उन सबको उठाएं, भाई कर क्या रहे हैं आप, ये ना देखें कि उन्होंने कितना अर्न किया है उसे, ये वो बंदा कर क्या रहा है, देखें उसमें आपका इंटरेस्ट है कि नहीं है। कभी-कभी ऐसे भी होगा कि आपको लगेगा कि मेरा तो इसमें इंटरेस्ट है, ठीक है, आप उसमें इंटरेस्टेड होंगे, लेकिन कुछ दिन गुजरेंगे आप उसमें इंटरेस्टेड नहीं रहेंगे, आप कहेंगे भाई ये तो नहीं सही, ये तो बोरिंग है। या ये भी होगा कि आप एक चीज़ में इंटरेस्टेड होंगे और आपको लगेगा इसमें तो मेरे पैसे नहीं बन रहे हैं। पहली बात, पंद्रह दिन, एक महीना, डेढ़ महीना, दो महीना इसमें नहीं डिसाइड कर लेना कि मेरे इससे पैसे नहीं बन रहे, जब तक आप उस स्किल पे अपनी जान ना मार दें, ठीक है। आपको उस स्किल के साथ खपना पड़ेगा, उसकी एक एक चीज़ सीखनी पड़ेगी, ठीक है। अभी अगेन ज़रूरी नहीं है कि आपने एक महीने में, छः महीने में, एक साल में हर एक चीज़ सीखनी है। हर एक चीज़ किसी को भी नहीं आती, किसी एक स्किल की भी हर एक चीज़ किसी एक बंदे को नहीं आती, ठीक है। वो हमेशा किसी दूसरे से जाके सीख ही रहा होता है कुछ ना कुछ। तो सब सीखना ये चीज़ छोड़ दें सबसे पहले कि भाई अभी मुझे सारा आ जाए फिर मैं जाऊंगा और मैं कुछ करूंगा या करूंगी। नहीं भाई नहीं, ये ऐसा नहीं होता है, ठीक है। किसी भी काम में जब आप हो जाते हैं ना कि मैं इसको परफेक्ट करूं तो मैं आगे बढ़ूं, तो वो कभी भी उसमें आगे नहीं बढ़ पाएंगे। कोई भी चीज़ परफेक्ट नहीं है, ठीक है। अभी इस दौर में, इस दुनिया में परफेक्ट अभी तक नहीं है। तो करना आपने ये है कि आपने जितना आपको आ गया ना, बस उसको इनफ समझें और आगे बढ़ें, ठीक है, अगले स्टेप पे जाएं। तो अब आपने एक स्किल ढूंढा, आपने फ़र्ज़ करें आप में से कोई एक स्टूडेंट कह रहा है, एक बंदा कह रहा है कि भाई मुझे तो कोई ऐसा स्किल ही नहीं मिला जिसमें मेरा इंटरेस्ट हो, तो मज़ीद फाइंड आउट करें, ठीक है। कोई एक स्किल जो आपको ज़रा सा भी इंटरेस्टिंग लगता है उसको मज़ीद मज़ीद एक्सप्लोर करें, ठीक है। जैसे एक बंदा है वो कह रहा है जी मुझे सेल्स अच्छी लगती हैं, ठीक है, तो जैसे मैं हूँ, मुझे अमेज़ोन पीपीसी, मुझे अमेज़ोन अच्छा लगता था, अच्छा मुझे ऐसा इसमें कोई ख़ास इंटरेस्ट नहीं था जब मैंने बिल्कुल इसको स्टार्ट किया, लेकिन विद टाइम इंटरेस्ट बहुत ज़्यादा डेवलप हुआ और उसके बाद मुझे पता चला मुझे तो अमेज़ोन पीपीसी में बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट है, मुझे तो, मेरा तो नॉलेज भी उसमें, मेरा तो एक्सपीरियंस भी उसमें है, मुझे जाना ही उसमें है, ठीक है। तो this thing worked out for me. हमेशा एटलीस्ट स्टार्टिंग पे बेशक आप इसको ना कंसिडर करें, लेकिन आगे जाके जो भी काम करें, ठीक है, ये लॉन्ग टर्म अगर आपने एक काम को लेकर चलना है, आपके लॉन्ग टर्म प्लान्स हैं, हमेशा ऐसा काम करें जिसमें आपको मज़ा आए। पैसा हमेशा उसका बाई प्रोडक्ट होना चाहिए, तब आपकी ज़िंदगी में जो है ना, तब आपको मज़ा आएगा काम करने का। अदरवाइज़ एक स्लेवरी माइंडसेट बन जाएगा, स्लेव माइंडसेट के भाई इस, ये बंदा मुझे पैसे दे रहा है, मुझे इसके लिए काम करना है, ठीक है, और आप करेंगे उसके लिए काम, और आप, आपकी अपनी सेल्फ रिस्पेक्ट ख़त्म हो जाएगी, आपकी अपनी सेल्फ वर्थ ख़त्म हो जाएगी कि भाई मैं पैसे के लिए क्या कुछ कर रहा हूँ जो या कर रही हूँ, जो मेरा नहीं दिल नहीं भी दिल कर रहा मुझे वो भी करना पड़ा है। तो जब तक आपको काम में मज़ा नहीं आता है तब तक उसको मज़ीद एक्सप्लोर करते रहें, उसमें उसको इंटरेस्टिंग बनाएं। हमेशा एक काम के दो ही सोल्यूशन होते हैं, जो काम अच्छा आपको नहीं लगता, ठीक है। कोई बंदा टीचिंग कर रहा है, उसको वो अच्छी नहीं लग रही, उसका उसमें इंटरेस्ट नहीं है, वो तंग आ गया, एक टाइम पे उसका इंटरेस्ट था, या तो उसको इंटरेस्टिंग बनाएं या तो उसको छोड़ दें, उसको कंटिन्यू नहीं करें अनटिल अनलेस कि आपकी बहुत ज़्यादा कोई मजबूरी है। मजबूरी भी है तो अपना कोई अच्छा काम ढूंढें, और जिस काम से आप तंग हैं, चाहे वो जितना भी आपको पे कर रहा है, उसको आप अपने एक, अपने हालात के मुताबिक उसको कंसिडर करें, ठीक है। लेकिन उसको कंटिन्यू करना without making it interesting for yourself, वो वो जो है ना रिकमेंडेड नहीं है, ठीक है। So let's go ahead now. ये चीज़ें हैं, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं, ये आप बहुत टाइम के बाद जाके सीख पाएंगे। किसी के आ, अगर आप एक्सपीरियंस से सीख लेते हैं ना, तो आप जो उस बंदे ने एक साल या दो साल या पाँच साल लगाए होते हैं ना, आपके पास वो तजर्बा एक दिन में, एक घंटे में आ जाता है, ठीक है। सो जिस बंदे ने सीखा है उसकी बस चुप करके सुने, उसको बोलें कि भाई आप बोलो, मैं सुनती हूँ या सुनता हूँ, बस। उसके सामने नहीं बोलें, उसको बोलें बस मुझे आप सिखाओ, अपना एक्सपीरियंस मुझे फ्री में दे दो आप, ठीक है। So let's go ahead now. तो हमने डिसाइड किया कि भाई अब आपने एक अपना स्किल भी फाइंड आउट कर लिया है, ठीक है, आपने उसमें सीखना है अब, ठीक है। So this is the next step कि उस स्किल को सीखें। अच्छा, अब इसके लिए आप यूट्यूब पे जाएं, ठीक है, आप इसके लिए लिंक्डइन पे जाएं। लिंक्डइन पे again all that glitter is not gold, तो ये नहीं सोचें कि भाई ये बंदा, इसके इतने ज़्यादा फॉलोअर्स हैं, इसको मतलब ये बहुत ज़्यादा सक्सेसफुल होगा, ऐसा नहीं होता है, ठीक है। बहुत सारे लोग, जो मेरा जो एक्सपीरियंस रहा है ना, वो लोग जो हकीकत में अर्न कर रहे हैं, जो बहुत ज़्यादा काम कर रहे हैं, अर्न कर रहे हैं, अपने उस स्पेसिफिक फ़ेज़ में हैं जहाँ पे अभी वो ग्रो कर रहे होते हैं, वो आपको लिंक्डइन पे नहीं मिलते हैं, ठीक है। जो लोग लिंक्डइन पे मिलते हैं, मतलब मेरे लिए ये समझना मुश्किल है कि एक बंदा अगर अपना दिमाग लगा रहा है, काम कर रहा है, उसको टाइम कैसे मिलता है कि वो जाके लिंक्डइन पे पोस्ट करे। लिंक्डइन पे पोस्ट करने के लिए आपको कोई स्पेसिफिक घंटे नहीं चाहिए, लेकिन you know जो लोग पहले से सक्सेसफुल हैं, जिनके पास अपनी स्ट्रेटजी है, उस पर काम करें, वो मोस्टली लिंक्डइन पे नहीं आते हैं, ठीक है। This is my experience, आपका अपना एक्सपीरियंस जो है उससे डिफ़र भी कर सकता है, किसी और का उससे भी ज़्यादा डिफ़र कर सकता है, ठीक है। सो यूट्यूब पे जाएं, लिंक्डइन पे जाएं, यूडीमी पे बहुत ज़्यादा फ्री कोर्सेज हैं, वहाँ पे जाएं, जहाँ से मर्ज़ी सीखें। कोई आपको एक अच्छा बंदा मिलता है ना, तो उससे भी सीखें, ठीक है, उसको पे करके सीख लें आप, उसके एक्सपीरियंस ले लें उससे, ठीक है। लेकिन बहुत ज़्यादा आपको ऐसे लोग मिलेंगे जिनको आता नहीं है और वो जो है ना वो आपको सिखा रहे होंगे, वो खुद सीख के बगैर किए आपको सिखा रहे होंगे, ठीक है। तो ये चीज़ अवॉइड करनी है। Okay, so let's go ahead now. यहाँ से आप सीख लेंगे, अगेन परफेक्ट नहीं होना, ठीक है। Again I am repeating, perfection is not needed, Perfection is not necessary, perfection is not must. You don't have to be that much perfect to start, just learn the basics. उसके बाद आगे चलें, वहाँ पे रुके नहीं कि मुझे भी सारा आएगा तो फिर मैंने जाना है। अभी अभी नेक्स्ट पे आप काम करें क्लाइंट्स हंटिंग पे। जो चीज़ें आपने सीखी थी ना उनको यूटिलाइज़ करें, जो आपने यूडीमी, लिंक्डइन पे, यूट्यूब पे सीखी हैं उनको यूज़ करें और उनसे उनको लिंक्डइन पे डिफरेंट जगहों के ऊपर जो है ना उनको पोस्ट करें, उसके शॉर्ट्स बनाएं, रील्स बनाएं, जैसे क्लाइंट्स आ सकते हैं लेके आएँ। क्लाइंट्स हंटिंग पे वीडियोस देखें। Client hunting is the most important thing. At, at the end is, is the client that is going to pay you. First of all, जब आपने ये चीज़ें सीख ली हैं ना, आपको एक चीज़ बता दूँ अगेन, ये वो चीज़ है जो आपको कोई एक्सपीरियंस्ड बंदा बताएगा, जिसने सीख के आगे जो सिखा रहा है ना वो ये चीज़ नहीं बता पाएगा। यूट्यूब, लिंक्डइन, यूडीमी कहीं से भी सीखें, किसी बंदे से पे करके सीख लें। उसके बाद आपके पास एक नहीं रास्ता होता कि बस जी क्लाइंट मिला तो मिला, नहीं मिला तो ना मिला। आपके पास दो रास्ते होते हैं, ठीक है। फर्स्ट है आपके पास क्लाइंट्स हंटिंग, दूसरा है आपके पास एजेंसी। एजेंसी खुद की नहीं बनानी अभी, ठीक है, थोड़ा आपने सब्र करके खाना है, ठंडा ठंडा खाना है आपने। पहले तो आप जाएंगे क्लाइंट हंटिंग वाली साइड पे, दोनों में से जो काम हो जाए, ठीक है। अगर तो आपको चाहिए अर्जेंट मनी, क्लाइंट हंटिंग पे काम करें, अपने लिंक्डइन पे सोशल मीडिया जो है वो अपना आप एक्टिव करें, ठीक है। लोगों को विजिबिलिटी अपनी बढ़ाएं, लोगों को बताएं मुझे आता है, मैं कर रहा हूँ, ठीक है, मुझसे करवाएं। लोगों को गारंटी दें कि भाई मुझे ये चीज़ आती है, मैं आपको करके दूंगा। उसके बाद जान मार दें, लेकिन उस बंदे का काम होना चाहिए। अगर आप उस बंदे का काम अच्छे से कर देते हैं, जो आपके पास पहला क्लाइंट आता है या दूसरा आता है, वो आपको बहुत ज़्यादा लोगों को आगे रेफ़र करेगा, एटलीस्ट दो तीन को तो कर ही देगा। फिर वो लोग आपको आपसे काम करवाएंगे तो उसमें से आगे आगे रेफ़र होते जाएंगे और आपके पास कौन सा एक क्लाइंट आने वाला है फिर इससे, ठीक है। सेकंड है एजेंसी में हायर हो जाएं, इंटर्नशिप पे हायर हो जाएं आप, ठीक है। इंटर्नशिप जो है ना वो आपको बहुत सारी चीज़ें सिखाती है। क्लाइंट्स की तरफ सीधा सीधा जाएंगे, क्लाइंट्स का नुकसान करेंगे, कर कर के सीखेंगे। एजेंसी में जो लोग होते हैं वो सारी चीज़ें करके आए होते हैं, वो आपको बड़ा ऑर्गेनाइज मेथड में सिखाते हैं, ठीक है। उन्होंने सारी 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 चीज़ें तो पहले ही की हुई हैं, तो अभी ऐसी क्या चीज़ है जो मतलब उस पर वो एक्सपेरिमेंट एक्सपेरिमेंट उनका बड़ा कंट्रोल्ड होता है। अगर आप सीखेंगे, सीधा सीधा क्लाइंट के पास जाएंगे तो आप उसका नुकसान करेंगे, ठीक है, क्योंकि आपने पहले से तो चीज़ें की नहीं, आपने तो सीखी हैं कहीं से, जिसने आपको यूट्यूब पे सिखाई हैं उसको आपकी कंडीशंस का ही नहीं पता, ठीक है। तो बेहतर और रिकमेंडेड भी ये है कि सीधा सीधा जाएं इंटर्नशिप की तरफ, ठीक है। ये इंटर्नशिप आपकी कोई आपकी हायरिंग में जो है ना, इसका रिजल्ट ये होगा कि आपकी हायरिंग हो जाएगी इंटर्नशिप के बाद। ये आपको ट्रेनिंग्स भी करवाते हैं एजेंसीज में, क्या कुछ करवाते हैं, नो मैटर कि आपका स्किल क्या है, ठीक है, अकाउंटिंग है, फाइनेंस है, कुछ भी है, डज नॉट मैटर, ठीक है। तो हायरिंग हो जाएगी, उसके बाद यहाँ से एक्सपीरियंस लेने के बाद, यहाँ से सारी चीज़ें करने के बाद अब आप क्लाइंट्स हंटिंग की तरफ जा सकते हैं, ठीक है। अगेन ये डिपेंड करता है, कुछ एजेंसीज आपको नहीं अलाउ करती कि आप साथ साथ क्लाइंट्स को भी हैंडल करें, ठीक है। So this is the thing that you have to look after, इसके आप खुद रिस्पॉन्सिबल हैं। तो this is how it works. दो ऑप्शन होते हैं आपके पास, क्लाइंट्स या एजेंसी, सही है। तो ये वो तरीके हैं जिनकी तरफ आपको जाना है। तो अभी आपका नेक्स्ट स्टेप क्या है, मैंने आपको पूरी स्टोरी बताती बता दिया कि होता क्या है। इसमें से अपने स्टेप्स निकालें कि मैं अभी किस लेवल पे हूँ और मुझे भी आगे करना क्या है। दूसरी बात, ज़्यादा नॉलेज, अगर आप कहते हैं ना मैं और भी सीखूँ, मैं और भी सीखूँ, ज़्यादा नॉलेज आपको पैरालाइज कर देता है, आप कुछ भी नहीं कर पाते हैं। तो हमेशा अगला स्टेप बस सोचें, उस पर काम कर दें, उसका रिजल्ट आ जाए, उससे अगले स्टेप पे चलें, नहीं आता उसको रिवाइज़ करें, दोबारा से करें उसको, ठीक है। तो आ, ये चीज़ें हैं जो कि आप कर सकते हैं। अगर आपको इसमें कहीं पे भी हेल्प चाहिए हो तो आप ईमेल कर सकते हैं, वहाँ पे पूछ सकते हैं, कोई भी आपके ईमेल के चार्जेस नहीं है, ठीक है, और आपको क्विकली रिस्पॉन्स भी आ जाता है। तो या फिर आप कमेंट करें डायरेक्टली, ठीक है, आपको वहाँ पे भी आंसर मिल जाएगा अगर आपका क्वेश्चन जो है वो ऐसा है। तो आ, ये चीज़ें हैं जो कि आपको करनी चाहिए। इसके बाद नेक्स्ट पे जाएं, अपना स्किल फाइंड करें कि आज करना है आगे वो करें, ठीक है। सो दिस वाज इट. बहुत सारे लोगों के मुझे आ, मेरे जो आ, जो सर्कल में लोग हैं वो भी बहुत ज़्यादा पूछ रहे थे कि किया क्या जाए आखिर, तंग आ गए हैं भाई वो यूट्यूब पे हर जगह पे मोटिवेशनल चीज़ें सुन सुन के। लोग उनको कहते हैं जाएं फाइवर पे ढूंढें, जाएं अपवर्क पे ढूंढें। फाइवर और अपवर्क को कहना आसान है, उसको करना बहुत मुश्किल है, ठीक है। फिर लोग कहते हैं कि मैं क्या सीखूं, ये भी एक क्वेश्चन होता है कि मेरे लिए स्किल कौन सा बेहतर है। वो बंदे को मैंने देखा वो तो अमेज़न पीएल से इतना ज़्यादा अर्न कर रहा है सर्विसेज दे के, तो मैं भी वही करना चाहता हूँ, लेकिन उनको उसमें इंटरेस्ट नहीं होता, या उनकी उनकी जो पर्सनैलिटी होती है या उनका जो माइंडसेट होता है वो उसके हिसाब से नहीं होता। तो हर किसी का रिस्क का रास्ता डिफरेंट है, ठीक है। आप अपनी मेहनत करें, रिस्क आपको खुद ही ढूंढ लेगा। दूसरा, अपने लिए दुआ मांगें, ठीक है, कि अल्लाह ताला आपके लिए आसानियाँ करे और आपका नसीब बहुत ज़्यादा अच्छा कर दे। ये जो नसीब है ये बहुत बड़ी चीज़ है, ठीक है। Thank you so much for your time. अगर आपको अगर आप अमेज़ोन की फील्ड के हैं, eCommerce की फील्ड में हैं, तो ये चैनल आपके काम का है। अदरवाइज़ यहाँ पे इसी तरह की वीडियोस आती रहेंगी जो बिल्कुल स्ट्रेट फॉरवर्ड होंगी, ठीक है। तो yes, go ahead and you know just start whatever you are doing, बस उसको शुरू करें, किसी तरीके से उसको ख़त्म करें, ठीक है। Thank you so much.